Hello student, welcome once again. बच्चों इस वीडियो में हम लोग चौदह पॉइंट थ्री का सेकंड नंबर का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। फर्स्ट की तरह ही सॉल्व होगा, जहां पर हमें मोनोमियल को मोनोमियल से डिवाइड देना था। यहां पर हमारे पास या तो बायनोमियल है या फिर ट्राइनोमियल है और उसको मोनोमियल से डिवाइड देना है। देखो यहाँ पर लिखा भी गया है डिवाइड गिवन पॉलिनोमियल, यानी कि ये जो पॉलिनोमियल दिए हुए हैं हमको, इनको डिवाइड कीजिए मोनोमियल से, और ये जो मोनोमियल दिए हुए हैं ना, इनसे आपको क्या करना है, इनको डिवाइड करना है। तो जैसे यहाँ पर आपने सीखा था ना, वैसे यहाँ भी आपको सॉल्व करना है। इसको भी सॉल्व करने के दो मेथड है। पहला मेथड क्या है कि जैसे ये थ्री एक्स है तो थ्री एक्स को आप इसके नीचे भी लिखो, इसके नीचे भी लिखो, लेकिन उसमें क्या होता है टाइम भी ज़्यादा लगता है और स्पेस भी ज़्यादा लगता है। तो एग्जाम में आपको टाइम भी बचाना है और कॉपी की स्पेस भी बचानी है, ठीक है। ये नहीं कि बस कॉपी भरे पड़े हैं और टाइम खत्म हो गया, तो वैसे में आपको नंबर नहीं मिलने वाला, आपको पूरे के पूरे सॉल्व करने पड़ेंगे तभी नंबर मिलेगा। तो हम क्या करेंगे, जो दूसरा मेथड है जिसमें आपका टाइम बचेगा, कॉमन लेने वाला मेथड, और जगह भी बचेगा, वो वाला मेथड अपन यहाँ पर अप्लाई करेंगे। आइए उस मेथड से कैसे इसको सॉल्व करना है मैं आपको कॉपी में समझा देता हूँ। और हाँ, जो मैंने पहला वाला वीडियो बनाया है ना और जो आगे की वीडियोस बनाऊंगा आपको पता ही है, उसका लिंक आपको मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया है। वहाँ से जाकर के आप all videos of chapter fourteen में क्लिक करना, आपको इस चैप्टर के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। चलिए अब जल्दी से सीखते हैं। तो देखिए ये हमारा पहला क्वेश्चन है, जहाँ पर हमें five x square minus six x दिया हुआ है, उसको डिवाइड देना है अपने को थ्री एक्स से। तो इसको अपन इस तरीके से पहले तो लिख लेते हैं, फाइव एक्स का स्क्वायर माइनस में सिक्स एक्स डिवाइड बाई में थ्री एक्स। अब देखो आप इन दोनों में कॉमन क्या मिल रहा है। अब मैंने आपको जैसे पहले ही बताया कि आप इसको दो तरीके से सॉल्व कर सकते हो, या तो आप इसके नीचे भी थ्री एक्स लिख सकते हो, इसके नीचे भी थ्री एक्स लिख सकते हो, फिर जो जो कटपिट होगा वो कटपिट करके आप सॉल्व कर सकते हो। और दूसरा तरीका क्या है कि आप इसमें कॉमन लेकर के सॉल्व करो, जिससे आपका टाइम बचेगा। तो ऊपर वाले में देखो दोनों में सेम टू सेम क्या है, तो दोनों में सेम टू सेम है एक्स, दोनों में से हम एक्स को कॉमन ले सकते हैं। तो अगर मैं एक्स को बाहर निकाल दूंगा तो मेरे पास बचेगा क्या, इसमें से हमने एक्स को बाहर निकाल दिया तो फाइव बच गया और एक एक्स भी बच जाएगा, क्योंकि एक्स का स्क्वायर था ना, दो एक्स थे, हमने तो केवल एक ही एक्स बाहर निकाला है, तो मैं एक एक्स को और लिख दूंगा। फिर माइनस की साइन लगा लेते हैं और यहाँ पर हमारे पास सिक्स एक्स था, तो इधर से मैंने एक्स को बाहर ले लिया तो बचा क्या, सिक्स बचा, तो सिक्स को यहाँ पर उतार देंगे। इस तरीके से कॉमन लिया जाता है। ध्यान ये देना कि कॉमन जो है ना, जो छोटा वाला हमारे पास है उसी को अपन ले सकते हैं। अगर मैं मान लो बड़े वाले एक्स स्क्वायर को यहाँ बाहर ले लेता तो यहाँ पर तो मैं सिक्स ही लिखूंगा, फिर सिक्स का एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई होगा तो सिक्स एक्स का स्क्वायर आ जाएगा, जबकि हमारे पास क्या है, सिक्स एक्स ही है। तो हम लोग छोटे वाले को ले सकते हैं, छोटे वाले को लेने से दोनों सॉल्व हो जाएंगे। लेकिन अगर मैं बड़ा वाला यानी एक्स स्क्वायर अगर बाहर ले लूंगा तो मेरा इक्वेशन गलत हो जाएगा, इसलिए अपन छोटे वाले को, इसको ना एच सी एफ भी बोला जाता है, ये भी ध्यान रखना। तो अब डिवाइड बाई हमारे पास कितना है, थ्री एक्स है, तो नीचे में मैं थ्री एक्स लिख लेता हूँ। अब देखो ये मेरा एक्स है, नीचे भी एक्स आ गया, तो ये और ये आपस में हो जाएंगे कैंसिल, तो बचेगा क्या मेरे पास, ये हो गया हमारा फाइव एक्स माइनस में सिक्स डिवाइड बाई में थ्री। अगर इसको आपको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है तो थ्री को आप अलग से इस तरीके से लिख सकते हो, वन बाई थ्री, और ये हो जाएगा मेरा फाइव एक्स बाई में सिक्स, क्योंकि हम जानते हैं वन का इन दोनों से मल्टीप्लाई होगा तो इतना ही आएगा, बस इसको अलग करके लिखा जाता है। जब फ्रैक्शन के फॉर्म में आ जाए तो ऐसे भी लिखा जा सकता है, बाकी आप इतना भी लिखोगे ना तो गलत नहीं होगा। बाकी अगर स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना चाहो तो इतना लिख देना। ये हो गया हमारा पहला लॉ सॉल्व। आइए जो अगला क्वेश्चन उसे सॉल्व करते हैं।
तो देखो ये मेरा सेकंड नंबर का क्वेश्चन है। सबसे पहले तो अपन इसको फ्रैक्शन के फॉर्म में लिख लेंगे। ये हो जाएगा मेरा three y to the power eight minus में four y to the power six plus में five y to the power four, ठीक है। उसके बाद डिवाइड बाई में हमारे पास है y के पावर में फोर। अब देखो यहाँ पर से कॉमन क्या मिल रहा है, कोई नंबर मिल रहा है क्या? तो इसमें थ्री है, इसमें फोर है, इसमें फाइव है, तीनों अलग अलग नंबर के टेबल में आते हैं, तो तीनों कोई भी कॉमन नहीं मिल रहा। वाई तीनों में है तो हम लोग वाई कॉमन ले लेंगे। सबसे बड़ा वाई यानी ये देखो सबसे बड़ा एट के पावर में एट है, उससे छोटा सिक्स है और सबसे छोटा फोर है। मैंने आपको अभी बताया ना कि जो सबसे छोटा रहता है हम लोग उसको कॉमन लेते हैं, तो वाई के पावर में फोर यहाँ से कॉमन ले लिया जाएगा। यहाँ पर से मैं वाई के पावर में फोर बाहर निकालता हूँ तो देखो थ्री का थ्री उतर जाएगा, वाई के पावर में एट था, हमने फोर बाहर निकाल दिया है तो बचा कितना यहाँ पर से फोर बच गया, ठीक है। उसके बाद माइनस की साइन लगाओ, फोर वाई के पावर में सिक्स था तो फोर तो रहेगा ही, हमने नंबर तो बाहर निकाला नहीं है, लेकिन वाई के पावर में सिक्स था, हमने उसमें से फोर बाहर ले लिया है तो वाई के पावर में टू बच जाएगा। फिर प्लस की साइन लगाओ, यहाँ पर five y to the power four है तो यहाँ पर हमारा केवल फाइव बच जाएगा क्योंकि y to the power four तो हमने पहले ही बाहर निकाल लिया है, तो यहाँ पर एज it is five उतार दो और डिवाइड बाई में हमारे पास ये जो y के पावर में फोर है इसको लिख लो। अब देखो ये y के पावर में फोर और नीचे का y के पावर फोर आपस में कैंसिल हो गया, तो जो बच गया वही इसका आंसर हो जाएगा, यानी three y to the power four minus में फोर वाई का स्क्वायर और प्लस में फाइव, यही इसका फाइनल आंसर होगा। चलिए थर्ड क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखो ये हमारा थर्ड नंबर का क्वेश्चन है, इसको मैंने डायरेक्ट इस तरीके से इसलिए लिख लिया, डिवाइड वाला ये वाला जो साइन है ना ऐसा मैंने इसलिए नहीं लिखा ताकि हमारा टाइम बचे, क्योंकि इतना लंबा चौड़ा ये दिया हुआ है ना कि इसको मैं दो बार उतारूंगा तो बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा। चलो अब इसको अपन सॉल्व करते हैं। सबसे पहले देखो हमारा एट और फोर कट तो हो रहा है, लेकिन यहाँ पर आप चाहो तो कट कर भी सकते हो, नहीं तो नहीं भी कर सकते हो। पहले आप क्या करो, कॉमन लेने की कोशिश करो कि इसमें से क्या क्या हमको कॉमन मिल रहा है। बाकी अगर आप कट करना चाहो ना तो कट कर सकते हो। देखो फोर वन जा फोर हो रहा है, फोर टू जा एट आ रहा है, तो ऊपर तो हमारा फोर और ये कट हो गया। लेकिन अभी भी आप देखोगे कि इसमें से कुछ कुछ हमारे कॉमन मिल रहे हैं, यहाँ भी एक्स है, इसमें इसके पास भी एक्स है और इसके पास भी एक्स है, यहाँ भी वाई है, इसके पास भी वाई है और इसके पास भी वाई है, इसके पास भी जेड है, इसके पास भी जेड है और इसके पास भी जेड है। तो तीनों में से एक्स वाई जेड अपन चाहे तो बाहर निकाल सकते हैं, तो मैं निकाल लूंगा। पहले तो यहाँ ध्यान देना कि टू बच गया है, हमने नंबर को कट कर लिया पहले ही, तो टू को पहले उतार देता हूँ मैं। अब देखो एक्स मैं कितना बाहर लूँ, इसके पास तीन है, इसके पास भी दो है और इसके पास भी दो है, तो हम जानते हैं क्या है कि जो सबसे कम वाला रहता है उसको हम बाहर ले लेते हैं, तो x to the power two को अपन बाहर ले लेते हैं। उसी तरीके से अपन वहाँ पास, सॉरी वो बाहर डिलीवरी वाला आ गया था, उधर मैं चल गया था, तो हम लोग कहाँ पर थे, ये टू हमारा बच गया था, ठीक है। अब यहाँ पर से हमने क्या बताया आपको कि x का स्क्वायर अपन कॉमन ले लेंगे, ठीक है, ये हो गया। उसी तरीके से अब y देखो कितना आप कॉमन ले सकते हो, तो यहाँ पर भी y के पावर में टू है, यहाँ थ्री है और यहाँ पर हमारे पास टू है, तो हम y के पावर में टू को कॉमन ले लेते हैं क्योंकि वही सबसे कम है। उसी तरीके से z में देख लो, यहाँ भी z के स्क्वायर, z के स्क्वायर और z का क्यूब है, तो हम सभी में से z के स्क्वायर को कॉमन ले सकते हैं। अब बचेगा क्या हमारे पास, तो यहाँ पर अब देखो हमारे पास कुछ नहीं बच रहा। ये क्या है हमारे पास, x के पावर में थ्री था, हमने x के स्क्वायर बाहर ले लिया तो एक x बचा है, सॉरी। उसके बाद फिर अब यहाँ पर हमारे पास y का स्क्वायर था, हमने तो y का स्क्वायर बाहर ले लिया है तो वो तो हो गया खत्म। उसी तरीके से z का स्क्वायर था, हमने z का स्क्वायर बाहर ले लिया है, तो ये दोनों तो हमने बाहर ले लिया है, केवल यही बचा हुआ था हमारे पास, तो हमने x को उतार दिया। अब प्लस की साइन लगाओ, प्लस की साइन लगा लेते हैं, है ना।
यहाँ पर से हमने एक्स स्क्वायर को बाहर, यहाँ पर था एक्स स्क्वायर, हमने एक्स स्क्वायर बाहर ले लिया है तो वो तो लिखेंगे नहीं। यहाँ पर y to the power three था, हमने y के पावर में टू को बाहर लिया है, एक y बच जा रहा है, तीन था ना, हमने तो दो बाहर लिया है तो एक y यहाँ पर लिख लो। z का स्क्वायर यहाँ भी था, हमने स्क्वायर को ही बाहर लिया है तो अब z तो हमारा लिखाएगा नहीं, प्लस की साइन लगा लेते हैं। यहाँ पर x का स्क्वायर था, हमने एक्स स्क्वायर बाहर ले लिया है, y का स्क्वायर था वो भी बाहर चला गया, z के पावर में थ्री था, हमने z का स्क्वायर बाहर लिया है, यहाँ थ्री था, टू बाहर लिया है तो एक तो बच गया, तो एक z यहाँ पर लिख लो। और पूरे के डिवाइड में इस तरीके से ये वाला मेरा जो बचा हुआ था एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और जेड स्क्वायर उसको उतार दो। अब देखो यहाँ भी x square y square z square नीचे में भी है, दोनों सेम चीज़ें हैं, दोनों को पूरा पूरा आप कट कर दो। तो बचा क्या आपके पास, यहाँ पर से टू ब्रैकेट में x plus y plus z, यही हो जाएगा इसका फाइनल आंसर। इस तरीके से आपको थर्ड वाला सॉल्व करना था। भले बड़ा दिख रहा है लेकिन सॉल्व अगर आपने एक बार बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ समझ लिया सॉल्व करना ना, तो सॉल्व होगा ही होगा, कन्फर्म है। इसलिए बेसिक कॉन्सेप्ट अपना क्लियर रखा करो। चलिए फोर्थ वाला सॉल्व करते हैं। तो देखिए हमारा फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है, जहाँ पर हमें x का cube plus two x square plus three x को डिवाइड देना है टू एक्स के से। तो यहाँ पर हम सबसे पहले देखते हैं कॉमन क्या मिल रहा है। तो इसके पास भी x है, इसके पास भी x है और इसके पास भी x है। नंबर तो तीनों में अलग अलग है, इसके पास वन है, इसके पास टू है और इसके पास थ्री है, तो नंबर तो निकालेंगे नहीं अपन। अब देखो सबसे छोटा x कौन सा है, सबसे छोटा x हमारा सिंगल x है, उसके बाद स्क्वायर है और उसके बाद क्यूब है। तो हम लोग सिंगल x को यहाँ से बाहर निकाल देते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास x का स्क्वायर बच जाएगा क्योंकि थ्री था, एक हमने बाहर ले लिया है तो स्क्वायर बच गया। उसी तरीके से यहाँ पर टू एक्स का स्क्वायर है तो टू और एक्स बच जाएगा क्योंकि स्क्वायर था, हमने एक को बाहर ले लिया है। फिर प्लस की साइन लगाओ और यहाँ पर थ्री के साथ एक्स था और एक एक्स हमने पहले बाहर ले लिया तो केवल थ्री हो जाएगा, तभी ना फिर थ्री के एक्स से मल्टीप्लाई होगा तब हमारा थ्री एक्स आएगा। नीचे में हमारे पास टू एक्स पहले से है उसको उतार लेते हैं। अब देखो यहाँ पर कुछ तो कट हो रहा है, ये हमारा एक्स और ये एक्स बस कट हो रहा है और तो कुछ बचा नहीं कट होने के लिए, तो यही इसका आंसर हो जाएगा। इसको आप चाहो तो जैसे क्वेश्चन नंबर वन में हमने बनाया था ना, यहाँ पर जब हमारे पास नीचे में टू आ गया, यहाँ पर थ्री आ गया था तो उसको हमने इस तरीके से अलग लिखा था ना, वैसे आप चाहो तो यहाँ पर जो टू आया उसको अलग लिख सकते हो। इसको आप वन बाई टू कर दो और ये जो एक्स का स्क्वायर प्लस टू एक्स और प्लस थ्री उसको अलग से लिख दो। इस तरीके से आप स्टैंडर्ड फॉर्म में इसका फाइनल आंसर लिख सकते हो। चलिए अब जो लास्ट क्वेश्चन है ना उसे सॉल्व करते हैं। तो देखो ये मेरा लास्ट क्वेश्चन है जहाँ पर ये पी क्यू को डिवाइड देना है इन पी क्यू से। अब पहले तो अपन इसको इस तरीके से डिवाइड के फॉर्म में लिख लेते हैं ताकि आसानी हो समझने में। पी का क्यूब है, क्यू के पावर में सिक्स है, माइनस में पी के पावर में सिक्स है और क्यू का क्यूब है। इसको जो पावर में थ्री रहता है ना उसको क्यूब बोला जाता है। डिवाइड बाई में हमारे पास पी का क्यूब और क्यू का क्यूब दिया गया है। अब देखो यहाँ पर से कॉमन क्या मिल रहा है वो देखते हैं। पी इसके पास भी है, इसके पास भी है, इसके पास थ्री है और इसके पास सिक्स है, तो हम जानते हैं कि जो छोटा वाला उसको बाहर लेना है, तो पी के पावर में थ्री को अपन बाहर ले लेंगे। यहाँ पर क्यू के पावर में सिक्स है, यहाँ पर क्यू के पावर में थ्री है, दोनों में क्यू तो है लेकिन पावर अलग है, तो छोटा वाला जो है ना पी के सॉरी क्यू के पावर में थ्री उसको आप बाहर ले लो। बचेगा क्या, तो यहाँ पर से थ्री था पावर में तो वो तो हमने थ्री वाला पी के पावर में थ्री बाहर ले लिया, पूरा पूरा हमने बाहर ले लिया। क्यू के पावर में सिक्स था, हमने क्यू के पावर में थ्री बाहर लिया है, तो बच गया हमारे पास क्यू के पावर में थ्री, क्योंकि थ्री और थ्री ही हमारा सिक्स होगा। माइनस की साइन है, माइनस की साइन लगा लो। इधर से भी देखो वही चीज़ है, पी के पावर में सिक्स था, हमने पी के पावर में थ्री को बाहर लिया है, तो सिक्स में से थ्री बाहर लिया है तो थ्री तो बचेगा ना, तो यहाँ पर पी के पावर में थ्री लिख लो।
फिर देखो यहाँ पर क्यू के पावर में थ्री था और हमने क्यू के पावर में थ्री तो बाहर ले ही लिया है, तो यहाँ पर उसको नहीं लिखना है, ये बस ब्रैकेट क्लोज करो, नीचे में जो है उसको उतार दो, पी का क्यूब क्यू का क्यूब, यहाँ भी है यहाँ भी है, दोनों जगह सेम टू सेम, आपस में कर दो कैंसिल, बचा क्या मेरे पास, क्यू का क्यूब माइनस पी का क्यूब, ये होगा इसका फाइनल आंसर। तो इस तरीके से आपको पॉलिनोमियल्स को डिवाइड देना है मोनोमियल से। I hope आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी कुछ डाउट है तो आप मुझसे इंस्टाग्राम के थ्रू पूछ सकते हैं। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक के लिए thank you for watching.